हेलो दोस्तों, मैं Shruti आपका फिर से एक बार स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पर जिसका नाम है learn marathi easily. आज हम 30 विरुद्धार्थी शब्द यानी 30 opposite words देखने वाले हैं। पहला शब्द है प्राचीन। प्राचीन, अर्वाचीन या फिर आधुनिक। प्राचीन, प्राचीन, अर्वाचीन यानी आधुनिक। प्राचीन मतलब बहुत पुराना, अर्वाचीन मतलब आधुनिक, नए ज़माने का। पुढारी या फिर नेता, अनुयायी मतलब फॉलोअर। पुढारी या फिर नेता, अनुयायी, फॉलोअर। पुण्य, पाप। पुण्य, पाप। भरती यानी हाई टाइड, ओहोटी मतलब लो टाइड यानी ज्वार भाटा। भरती, ओहोटी। माहेर, सासर। माहेर मतलब मायका, सासर। माहेर मतलब मायका, सासर मतलब ससुराल। माहेर मतलब मायका, सासर मतलब ससुराल। ईमानी, बेईमान। ईमानी, बेईमान। वैयक्तिक, सामूहिक। वैयक्तिक, सामूहिक। वैयक्तिक मतलब इंडिविजुअल, सामूहिक मतलब कलेक्टिव या फिर ग्रुप का। वैयक्तिक मतलब इंडिविजुअल, सामूहिक मतलब कलेक्टिव या फिर किसी ग्रुप का। आशीर्वाद, शाप। आशीर्वाद, शाप। सगुण, निर्गुण। सगुण, निर्गुण। सगुण मतलब जिसे सगुण साकार कहते हैं, जो हम देख सकते हैं वो। निर्गुण मतलब जो नहीं देख सकते, जो निराकार है। समता, विषमता। समता, विषमता। सावध, बेसावध। सावध, बेसावध। सावध मतलब सावधान, बेसावध मतलब लापरवाह। स्वकीय, परकीय। स्वकीय, परकीय। स्वकीय मतलब खुद के देश का, परकीय मतलब दूसरे देश का, फॉरेन कंट्री का। मतलब स्वदेशी, परदेशी। स्वदेशी, परदेशी। साधार, निराधार। साधार, निराधार। साधार मतलब जिसका कोई आधार है, निराधार मतलब जिसका कोई आधार नहीं। साक्षर, निरक्षर। साक्षर, निरक्षर। साक्षर मतलब जिसे पढ़ना लिखना आता है, निरक्षर मतलब अनपढ़। सुकाळ, दुष्काळ। सुकाळ, दुष्काळ। दुष्काळ मतलब अकाल, जिसे सूखा पड़ना कहते हैं, उसका अपोजिट होता है सुकाळ।
सुंदर कुरूप, सुंदर कुरूप। सुपीक नापीक, सुपीक नापीक। सुपीक मतलब उपजाऊ, नापीक मतलब बंजर, ऑब्वियसली ज़मीन। सुरस नीरस, सुरस नीरस। सुरस मतलब इंटरेस्टिंग या फिर रोचक, नीरस मतलब रसहीन। सुर असुर, सुर असुर मतलब देव दानव, देव दानव। वैसे असुर और दानव को मराठी में भी राक्षस कहते हैं, हिंदी में भी हम राक्षस कहते हैं। सोय गैरसोय, सोय गैरसोय, सोय गैरसोय मतलब सुविधा असुविधा। स्तुति निंदा, स्तुति निंदा। स्तुति मतलब तारीफ, निंदा मतलब निंदा। स्वतंत्र परतंत्र, स्वतंत्र परतंत्र। स्वस्थ महाग, स्वस्थ महाग। स्वस्थ मतलब सस्ता, महाग मतलब महंगा। स्वस्ताई महागाई, स्वस्ताई महागाई। सस्तापन महंगाई, सस्तापन महंगाई। स्वर्ग नरक, स्वर्ग नरक। किमान कमाल, किमान कमाल। किमान मतलब मिनिमम, कमाल मतलब मैक्सिमम। किमान मतलब कम से कम, कमाल मतलब ज़्यादा से ज़्यादा। कृतज्ञ कृतघ्न, कृतज्ञ कृतघ्न। कृतज्ञ मतलब कृतज्ञ, कृतज्ञ। कृतघ्न मतलब कृतघ्न, कृतघ्न। कृतज्ञ मतलब जिस पर हुए उपकारों की जो जानकारी रखता है और उसके हिसाब से वर्तन करता है। और कृतघ्न मतलब अगर अगर किसी के ऊपर किसी ने कोई उपकार किया और अगर वो उपकार भूल गया तो उसे कहते हैं कृतघ्न। इलाज नाइलाज, इलाज नाइलाज। नाइलाज मतलब कोई दूसरा मार्ग या फिर उपाय ना होना। इष्ट अनिष्ट, इष्ट अनिष्ट। इष्ट मतलब योग्य, अनिष्ट मतलब अयोग्य। उपद्रवी निरुपद्रवी, उपद्रवी निरुपद्रवी। उपद्रवी मतलब जो उपद्रव मचाता हो, निरुपद्रवी मतलब जो उपद्रव नहीं मचाता। तो ये थे तीस विरुद्धार्थी शब्द यानी थर्टी एंटोनिम्स यानी विरुद्धार्थी शब्द, opposite words. अगर आपका वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आगे आने वाली वीडियोस के सारे नोटिफिकेशंस आपको जब मैं वीडियो अपलोड करूँ तब मिले। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।